नमस्कार। नए साल की शुभकामनाओं के साथ वेल्डन इंडिया के इस अंक में सहर्ष आप सभी का स्वागत है। सूरज अंधकार को दूर करके प्रकाश को नित हमारे जीवन में लाता है, मगर एक दीपक रात भर उस अंधेरे से लड़ता है। ठीक इसी तरह रहस्यमय आवरण में छुपी कोल के धरती के हीरे पद्मश्री डॉक्टर श्री जानुम सिंह सोय ने हो भाषीय गीत एवं साहित्य को एक प्रतिष्ठित पहचान एवं उनको जनमानस के बीच अति लोकप्रिय बनाने में अपना अभिन्न योगदान दिया है। जीवन के प्रति इनके दर्शन से अवगत कराने के लिए आइए आज हम लेके चलते हैं इनके पैतृक गांव गितिल लोंगोर।
कबेन पहाड़ा देगा दो, कबेन ओल देगा दो, है गोड़े लगे समीसा गोरे ओ सवेरे देगा बे। है गोड़े लगे समीसा गोरे ओ सवेरे देगा बे। कबेन ओल देगा दो, कबेन पहाड़ा देगा दो, है गोड़े लगे समीसा गोरे ओ सवेरे देगा बे। है गोड़े लगे समीसा गोरे ओ सवेरे देगा बे। कबेन पहाड़ा देगा दो, कबेन ओल देगा दो, गीतिल लोंगोर आतुरे मिसा सेवेरे देगा बे।
कोल्हान प्रमंडल भारत के झारखंड राज्य के पांच प्रमंडलों में से एक है। इस प्रमंडल में तीन जिले शामिल हैं, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और पश्चिमी सिंहभूम। इसी पश्चिमी सिंहभूम के गितिल लुगुर गांव में तिहत्तर वर्षीय जानुम सिंह सॉय का जन्म 8 अगस्त 1950 में हुआ है। इनके पिता जोराय सॉय और माता का नाम जेमा सॉय है। पिता एक कृषक थे। कुल चार बहनें और छह भाइयों में से एक जानुम सिंह सॉय की परवरिश कच्ची मिट्टी के घर में रहते हुए मात्र धान की छोटी सी खेती पर निर्भर थी।
पर इनके माता पिता शिक्षा की अहमियत को खूब समझते थे। इसलिए उन्होंने जानुम सिंह सॉय को शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ते हुए समाज के लिए कुछ कर गुजरने की प्रेरणा दी।
अभिभावक के रूप में, गार्जियन के रूप में मेरी दीदियाँ ही रोल किया करती थी। क्योंकि मेरी जो दीदियाँ हैं हमसे बड़ी हैं, इसीलिए बचपन बहुत ही खुशहाली में बीता, किसी तरह की परेशानी नहीं। उन्हीं लोगों के साथ साथ मुझे भी कोकचो स्कूल में जाने का सुअवसर मिला। वहीं कोकचो स्कूल में ही मेरी पढ़ाई शुरू हुई। परिवार में लड़का मैं सबसे बड़ा हूँ, इसीलिए परिवार की ओर से लाड़ प्यार शायद मुझको ही ज़्यादा मिला। तो यही लाड़ प्यार मुझको आगे जाने से प्रोत्साहित करता रहा, उत्साहित करता रहा। इस तरह से परिवार की ओर से मुझे प्रेरणा मिलती रही और मैं आगे बढ़ता गया।
बचपन में हम लोग हम लोग के आने जाने, स्कूल आने जाने के रास्ते में एक नदी पड़ता है। उसी नदी में हम लोग गर्मी के दिनों में बालू और पानी से खेलते थे।
और कोकचो स्कूल को बनाने में हम लोग का भी योगदान रहा है। पाँच सौ पाँच सौ मीटर दूर से हम लोग बोल्डर ढो के ले आते थे स्कूल बनाने के लिए और उसको ऐसी बनाए हैं। और हम लोग का जो उस समय पढ़ाई होता था, हम लोग बाँस के बाँस के नीचे में बैठ के, ज़मीन में बैठ के पढ़ाई करते थे। और ये बचपन से ही श्री जानुम सिंह का जो है वो साहित्य में रुचि था। तो हम दोनों एक साथ पढ़ाई किए तो उसका बचपन से साहित्य में रुचि था और मेरा जो है मैथ्स में था, इसीलिए। लेकिन हम दोनों का जो संस्कृति, आदिवासी संस्कृति पर बहुत अच्छा शुरू से ही हम दोनों को रुचि था। तो इसीलिए वो उनको कविता, संगीत, गाना, ये सब में बहुत इंटरेस्ट था जानुम सिंह सॉय को। और मुझे बजाने में अच्छा लगता था। तो और कभी हम लोग जाते थे स्कूल तो बैर तोड़ते हुए चले जाते थे, बैर खाते खाते, गाना गाते गाते एकदम बहुत अच्छा से बीतता था हम लोग का। और यहाँ फिर घर में आके, गांव में आके हम लोग यहाँ खेलते थे, गोटी खेलते थे और फिर और ये, ये जैसे खेत से ये खेसारी चना ये सब निकाल निकाल के खाते थे हम लोग। बड़ा मज़ा आता था हम लोग का बहुत अच्छा समय गुजर रहा था बहुत अच्छा।
गाँव से ढाई किलोमीटर दूर कोकचो ग्राम में प्राथमिक शिक्षा ली। उसके बाद हाई स्कूल उन्होंने अपने गाँव से 12 किलोमीटर दूर चाईबासा में स्थित मंगला रुंगटा हाई स्कूल से किया। टाटा कॉलेज से इंटर करने के बाद उन्होंने 1971 में हिंदी विषय में बीए ऑनर्स किया। फिर 1974 में रांची विश्वविद्यालय से एमए किया। शिक्षक बनने के मकसद से डॉक्टर सॉय ने 1977 में बीएड तो कर लिया, लेकिन प्रोफेसर बनने की तमन्ना तब पूरी हुई जब 1977 में उन्हें जमशेदपुर से 50 किलोमीटर दूर घाटशिला में प्रोफेसर बनकर सेवा करने का अवसर मिला।
हम दोनों की शादी उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी। तो हमारी हमारी जो शादी है वो अरेंज मैरिज है। माँ बाप के पसंद से हम लोग की शादी हुई थी। सर, हम हम, मेरा, हम, मैं मुसाबनी की हूँ और सर घाटशिला कॉलेज में पढ़ाते थे। ऐसे हमारी कभी मुलाकात नहीं हुई थी। लोग सोचते हैं कि हम नज़दीक है तो शायद मुलाकात हुई, लेकिन नहीं। तो हमारी शादी होने के बाद तो मैं तो मैट्रिक पास करके आई ही थी, है ना, मैं ट्रेनिंग किया हुआ था मेरा, टीचर्स ट्रेनिंग। तो सर के कहने पे, सर का पढ़ाई, माने सर के कहने पे मैंने आगे पढ़ाई जारी रखी। तो इंटर के पास की, इंटर करने के बाद फिर बच्चे सब हुए, है ना, बच्चे सब हुए, तीन बच्चे। तो इस दौरान सर, हमारी जब शादी हुई थी सब उसी दौरान सर ये कर रहे थे, पीएचडी कर रहे थे, है ना, पी पीजी कर रहे थे, पीएचडी कर रहे थे, तब हमको थोड़ा समय नहीं दे पा रहे थे, है ना। थोड़ा फिर भी थोड़ा सा थोड़ा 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 सा हम थोड़ा सा नाखुश थे फिर, लेकिन देखे सर हमको काफ़ी बाद में समय दिए। हमारे जो जो पति का जो कर्तव्य है, है ना, जिस तरह कहीं ले जाना लाना ये सब किए सर। बच्चों का भी हम लोग जो परवरिश करने में सर का भी पूरा योगदान रहा। ऐसे नहीं कि मैं ही कर रही हूँ, मैं भी ड्यूटी करके आती हूँ, वो भी आते हैं। ऐसे हम लोग दोनों में ऐसे नहीं रहता कि तुम हमारे औरत है तुम करोगी, ऐसे नहीं, सब चीज़ में सहयोग करते थे, पकाने लेके सब चीज़, बच्चों का देखभाल करना सब चीज़। और उसके बाद सर धीरे धीरे पीएचडी किए। पीएचडी करने के बाद पर हमारे समाज की ओर से थोड़ा थोड़ा उन लोग प्रस्ताव रखे, कुछ मीटिंग हुआ था तो उसमें उन लोगों ने प्रस्ताव रखे कि देखिए, हमारे यहाँ तो जेपीएस में हम लोग की हो भाषा की किताबें नहीं है है ना, किताबें नहीं है। तब सब कहने पर सर तब वो हो कुड़ी तब लिखे। सर बोले कि ठीक है, मैं आपके जीवन पे आधारित एक उपन्यास लिखना चाहता हूँ।
डॉक्टर सॉय की शादी हीरामणि बानरा से हुई, जो पेशे से शिक्षिका थीं। दोनों के कुल तीन संतानें हैं, दो बेटियाँ और एक पुत्र। उनके पुत्र जयसिंह सॉय भी शिक्षित होकर उत्क्रमित उच्च विद्यालय पोखरिया में प्रभारी प्राचार्य हैं।
तो जब हम लोग छोटे थे तो पापा को देखते थे कि हमेशा लिखते रहते थे, सुबह से शाम हो गई, शाम से रात हो गई, रात से सवेरे। तो पिताजी लिखते रहते थे, लिखते रहते, तब तो समझ नहीं आता था कि पिताजी क्या लिख रहे हैं। और जैसा कि धीरे धीरे उम्र के साथ पता चला कि थीसिस कंप्लीट अपना कर रहे थे, हो समाज, हो अध्ययन कर रहे थे, हो समाज को लेकर के। और जैसे जैसे बड़े हुए तो जाने कि समाज क्या है, भाषा क्या है, सांस्कृतिक क्या है, पिताजी के द्वारा हम लोग को जानने का मौका मिला। और जैसे जैसे हम लोग गाँव आते थे तो वहाँ भी हम लोग कुछ भाषा, कुछ संस्कृति त्यौहार में देखने को मिलता था। जैसा कि बहुत कोई होता है अपना समाज में सेवा देता है, कुछ तन से, कुछ मन से, कुछ धन से। तो पिताजी को मैंने देखा है कि वो समय दे करके, जैसा कि अपना समय लिखने पढ़ने में ही चला दिए। जैसा कि बहुत कोई होता है कि धन से सेवा करते हैं समाज के लिए, और कुछ मन से पिताजी किए, उन्होंने मन से जो उनका मन में विचार आया वो अपना विचार को अपने लिखित रूप में उसको दिए। और एक होता है तन हो गया, मन हो गया, और तन जैसा शरीर, जैसा शरीर तन जैसा हो गया, शरीर जिसे आप कहीं पैसा से उसको धन से नहीं दे पाते हैं समाज में सेवा, और मन से नहीं दे पाते हैं, तन से आप जा कर के फिजिकली आप जा कर के वहाँ पर अपना सेवा देते हैं। तो पिताजी ने मन से उसको सेवा दिया और बहुत अच्छा लगता है, बहुत गर्व लगता है कि मैं उनका पुत्र हूँ।
उनकी बेटी मनीषा सोय पटना में कार्यरत है और दूसरी बेटी मधुरिमा सोय हैदराबाद में कार्यरत हैं।
पापा और मेरा रिश्ता हमेशा से अनोखा रहा है अ, क्योंकि बचपन में मुझे जितना याद है पापा कभी ज़्यादा कुछ बोलते नहीं थे, लेकिन हाँ डांटते बहुत थे। थोड़ा सा डर वाला डिस्टेंस रहता था पापा का और मेरा। अ, लेकिन कभी भी स्कूल में कभी भी उनकी ज़रूरत हो मुझे, जैसे कोई पेरेंट्स नाइट हो गया या फिर कोई डांस कंपटीशन का सामान खरीदना है या कुछ भी स्कूल रिलेटेड, पापा हमेशा अवेलेबल रहते। स्कूल से लेकर आने से लेकर ले जाने तक, ट्यूशन्स एवरीवेयर वो हमेशा अवेलेबल रहते थे। ऐसा नहीं कि हमें टाइम नहीं दिया। बात उन टाइम की है जब पापा शायद होकुड़ी लिखना स्टार्ट किए थे। हम बहुत छोटे थे, मैं और मैं और मेरी दीदी। तो पापा हमेशा बोलते चलो टाइप करने जाएँगे होकुड़ी। तब हमारे पास एक डेस्कटॉप रहता था जो उस टाइम का 2005-4 की बात है। तो उस समय हम टाइप करते थे। हमें बहुत बोरिंग लगता था, क्या कर रहे हैं पापा, क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्यों करवा रहे हैं, बिकॉज़ उस समय हम बहुत छोटे थे, हमें ना खेलने कूदने पे ज़्यादा हमारा ध्यान रहता था। तो हाँ, हाँ दीदी भी हेल्प करती थी पापा को थोड़ा सा टाइप करने में, मैं भी हेल्प करती थी। तो आज जब जब हमें पता चला 26 जनवरी 2023 को जब हमें पता चला कि पापा को घोषित किया गया है पद्मश्री से, आप बिलीव नहीं करोगे, it was it was I was feeling so so amazed और I felt goosebump. आप वो एक वीडियो भी देखोगे डी डी वन का जहाँ पे uh, हम चार खड़े हुए हैं, मेरे आंखों में पूरा आंसू आ गया था क्योंकि वो माहौल, वो uh, पापा का नाम लेना, सब इतने बड़े दिग्गज लोगों के सामने पापा का नाम पुकारना और uh, वो एक माहौल बहुत इंडिफरेंट था, वो मैं शब्दों में बयां नहीं कर सकती। तो आ, मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मैं पापा की बेटी हूँ और आ, एक तरह से उन्होंने एक एग्ज़ाम्पल सेट किया है हम जैसे यूथ को कि हमें अपनी संस्कृति, हमारा भाषा, हमारा जो हमारा रूट्स है उसे कभी भूलना नहीं है, उसे हमेशा पकड़ के रखना है और आगे बढ़ते रहना है।
जब डॉक्टर सॉय ने पीएचडी करने का विचार किया तो देखा हिंदी में बहुत लोग पीएचडी करने वाले हैं, जबकि हो भाषा में पीएचडी करने के लिए कोई इच्छुक नहीं था। इसकी वजह यह थी कि हो भाषा में अध्ययन करने के लिए किताबें उपलब्ध नहीं थी।
जब पढ़ने के लिए मुझे स्कूल भेजा गया तो मुझे हिंदी सिखाया गया, हिंदी पढ़ाया गया, इंग्लिश पढ़ाया गया, तब जाके मैं हिंदी सीखा, इंग्लिश सीखा। जहाँ तक हिंदी का विद्यार्थी या प्रोफेसर होने का सवाल है कि मैं क्यों अपनी मातृभाषा की ओर आकृष्ट हुआ, मैं हिंदी का विद्यार्थी बना, हिंदी का प्रोफेसर बना हूँ। इतना होने के बावजूद भी मैंने हो विषय पर हो लोकगीत का साहित्यिक और सांस्कृतिक अध्ययन विषय पर शोध कार्य शुरू किया। यही शोध कार्य करते करते यही विषय मुझे हिंदी से अपनी मातृभाषा हो की ओर आकृष्ट किया। अंततोगत्वा मुझे मेरा जो ध्यान है, मेरा जो, मेरी जो मनोकामना है, ये हो विषय पर केंद्रित हो गया। विचारणीय है कि हो का प्राध्यापक होते हुए भी मैंने हिंदी में क्यों पीएचडी नहीं किया। मेरा सौभाग्य है कि मैंने हिंदी विषय को छोड़कर अपनी ही मातृभाषा में शोध कार्य संपन्न किया। तब से वो विषय ही ऐसा है, हो लोकगीत का साहित्यिक और सांस्कृतिक अध्ययन। मुझको इस थीसिस के माध्यम से, शोध कार्य के माध्यम से लोक जीवन में प्रचलित लोकगीत को साहित्यिक भी बताना है, इसका साहित्यिक महत्व भी बताना है बतलाना है और सांस्कृतिक भी।
डॉक्टर सॉय ने निर्णय लिया कि हो भाषा में ही रिसर्च करेंगे। इसके लिए मौखिक लोकगीतों को आधार बनाकर शोध किया। इसी मकसद से उन्नीस सौ इक्यानवे में रांची विश्वविद्यालय से हो लोकगीत का साहित्यिक व सांस्कृतिक अध्ययन विषय पर पीएचडी पूरा किया।
साहब तो मेरा बड़ा भाई है। जब हम लोग वो लोग कॉलेज में पढ़ता था उस समय हम लोग साथ में हम भी थे। और जब कभी भी घर आता है तो छुट्टी में साथ में हम लोग हल जोतने जाते हैं खेत में। ये इधर उधर आते हैं और कुल्हाड़ी सब लेके जाते हैं सुबह शाम काम करने के लिए। और बचपन से ही हम लोग छः भाई थे। छः भाई से अभी चार भाई हैं। चार भाई हम लोग एक परिवार में एक साथ बढ़िया रहते हैं।
खेत उत का पहले गाँव में जब रहते थे उस समय सब कोई छुट्टी में आते हैं। उसके बाद वैसा सो सब सब खेत में जाते हैं, सब सब मिल के सब जाते हैं छुट्टी में, सब घर का काम सब ऐसे ही करते हैं। करने के बाद छुट्टी छुट्टी पूरा होने के बाद तो फिर अपना अपना मतलब वापस चले जाते हैं।
Anya nutum Kailash Chandra Soy aling do Janum Singh उड़ते जानुम सिंह बाबू दादा दो सब कोन कोयते सब कहते मारंगा। सभी मिर गे मेना मेना लिया पढ़ाव को सिटिया समय तेगे पढ़ाव रिया को काजी काजी लिया निका निका पढ़ाव मेनतिया दो सबिन मित्ते तेगेले पढ़ाव किना। और मिते चाईबासा पा सेनोएन रियो सबीन मित्ते को बासा केन तेगेले पढ़ाव किना। ando owa को सबीन छुट्टी करे ले हुजुआ एने सबीन को इनका पैटियाले गरम गर्मी छुट्टी होबावा एनकोरे सभी ले हुजुआ हुजु एने मिसे तेगेले सेनोआ। पीपा रिया पैटी को सबीन ले पैटिया पीपा सेनोआले हत पीपा ले सेनोआ सिउ तेले सेनोआ। एन्दो उरियार को सबीन हरके कोय तेले पाले सेनोआ। एनते सभी इनका दो ओवारे मेना कोआ चार आर को तैकिन तैकिना उपुन are.
Doctor जानुम सिंह सॉय पिछले कई दशकों से झारखंड में जनजातीय भाषा हो का संरक्षण एवं प्रोत्साहन देने का काम कर रहे हैं। झारखंड में यह भाषा हो जनजाति के बीच बोली जाती है, जो मुख्य रूप से झारखंड के सिंहभूम क्षेत्र में निवास करते हैं, जिसे कोल्हान नाम से भी जाना जाता है।
डॉक्टर जानुम सिंह सॉय सिर्फ अपने सोय परिवार के लिए सम्मान नहीं प्राप्त किया, पूरा विश्व के लिए, पूरा राष्ट्र के लिए, पूरा आदिवासी हो समुदायों की भाषा की अस्तित्व, अस्मिता की पहचान को दुनिया के सामने भाषा को निखार दिया है। हो भाषा बिल्कुल माने कोई नहीं जानता था कि हो भाषा के, हो हो समुदाय की भी कोई भाषा है। जब पद्मश्री पुरस्कार गत पाँच अप्रैल 2023 को, यही दो हज़ार पाँच अप्रैल 2023 को राष्ट्रपति भवन में अन्य पुरस्कार पाने वाले विद्वानों के साथ हो भाषा के क्षेत्र में, हो भाषा के क्षेत्र से या हो समुदाय से पद्मश्री पुरस्कार हासिल कर राष्ट्रीय स्तर पर हो भाषा की पहचान दिलाया। ये बहुत स्वाभिमान स्वाभिमान की बात है, गौरव की बात है। अब हो भाषा सिर्फ घर में बोलने वाली भाषा नहीं रह गया, ये किताब की भाषा बन गया है और सब देश के सभी लोग जान गए हैं कि हो समुदायों की भी बहुत प्राचीन भाषा है, बहुत समृद्ध भाषा है। भाषा के विकास के लिए और लोगों को अभी साहित्यिक भाषा के रूप में जानने समझने के लिए उसका जागरूक अभियान हम समय समय पर हम लोग संगोष्ठी करते हैं, कवि सम्मेलन करते हैं, सॉय साहब के साथ हैं और, और वो भी, उन्होंने भी बहुत सारे कविताएं हो भाषा में लिखा है और उपन्यास भी उन्होंने लिखा है जो हो कुड़ी है। और उनका तो उसी पर ही उनको पद्मश्री हासिल हुआ है।
डॉक्टर सॉय ने जिस मुकाम को हासिल किया है, वह एक दिन में नहीं हुआ है। विपरीत परिस्थितियों से लड़कर हर एक दिन मिलने वाली छोटी छोटी सफलता ने उन्हें आगे बढ़ने की प्रेरणा दी है और जनजातीय भाषा के विकास में निरंतर लगे रहे। घाटशिला कॉलेज में प्रोफेसर रहे, फिर कोल्हान विश्वविद्यालय में विभागाध्यक्ष रहे और यहीं से रिटायर हुए।
तो हमारे महासभा की ओर से हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि क्यों ना हमारे सिंहभूम गौरव, झारखंड गौरव और देश के गौरव पद्मश्री डॉक्टर जानुम सिंह सोय का एक विशाल जनसभा के रूप में चाईबासा जो कोल्हान का एक, कोल्हान प्रमंडल का एक हमारा आ, ये मुख्य मुख्यालय है, उस पर एक विशाल जन रैली जनसभा का आयोजन किया जाए। इस आयोजन को एक ऐतिहासिक बनाने के लिए हमने हमारे पूरे हो समाज को, हमारे सभी समाज के लोग को इन्वॉल्व करने की कोशिश की है और इसमें हम सफल रहे। हम लोगों का जो जुलूस था, इतना भीड़ था कि रोड शो जिसको बोलते हैं, जिसमें हमारा सभी संस्कृति के लोग, सभी समाज के लोग इन्वॉल्व रहे। हम लोग चक्रधरपुर रोड के सुपलसाई गांव, सुपलसाई जगह एक है, वहाँ से हम लोग स्टार्ट किए, जहाँ पर जानुम सिंह सोय का हम लोग आदिवासी रीति रिवाज के साथ, उनका गाजे बाजे के साथ हम लोगों ने उनका स्वागत किया। उसके पश्चात जब रोड से हम लोग आगे बढ़े तो हम लोग रोडपुर बोलते हैं, उस जगह पर उरांव समाज के लोग अपने विधि विधान के साथ उनका स्वागत किए। उसमें संस्कृति भी झलक दिखी और उसके बाद जब आगे बढ़ी तो हमारे चाईबासा में पहुंचता है बड़ी बाज़ार, जहां पर एक मुस्लिम एरिया है। हमारे बहुत अच्छे मित्र लोग भी हैं, हमारे समाज हो समाज के साथ कदम से कदम निकाल साथ लेके चल रहे हैं। उनके साथ हमारे वार्ता हुई तो सर हम लोग भी हम उनको यहाँ पर हमारे बड़ी बाज़ार में हम उसको सम्मान करेंगे। इसके बाद काफिला जब हमारे स्कूल में आए तो सर को बोले कि छोटे छोटे बच्चे हैं, पाँच क्लास तक पढ़ते हैं, आप अंदर आइए। तो अंदर आए, अंदर आने के बाद उनका बहुत भव्य स्वागत हुआ, क्योंकि स्पेशल वहाँ पर तैयारी की गई थी, क्योंकि कार्यक्रम का पूरा आयोजन जो हुआ रहा है मेरे द्वारा हो रहा है शहर में, तो वहाँ भी बहुत वहाँ पर बच्चे उस दिन नहीं, नेक्स्ट डे हमको दो बच्चे मेरे पास आके पूछ रहे हैं कि पद्मश्री क्या होता है सर, कैसे मिलता है, क्या करना चाहिए। तो कहने का मतलब ये है कि छोटे बच्चे जो जिसके उम्र दस बारह साल के हैं, उन उनका भी, उन उन लोगों का भी इस रोड शो के माध्यम से, इनके आने से जो जो उन लोगों में प्रवृत्ति जागी है कि पद्मश्री कैसे मिलना चाहिए। हो सकता है, आशा है कि ये जो स्टूडेंट हमारे स्कूल के हैं, कल की डेट में वह पद्मश्री लेकर आएँगे। इस तरह काफिला आगे बढ़ते हुए जब हम आगे पहुँचे तो माहौल से होते हुए जब हम लोग सेंट विवेका स्कूल के पास पहुँचे तो वहाँ पर हमारे सेंट विवेका स्कूल के प्रिंसिपल और उनके टीचर उनके स्वागत में खड़े हो गए। तो उनका स्वागत बहुत ही अच्छी तरह से हुआ। बहुत अच्छी तरह होने के बाद उसके बगल में एक डीपीएस स्कूल है, तो वहाँ के भी प्रिंसिपल, शिक्षकगण सभी इतने जोर शोर से उनका माने स्वागत हुआ कि हम कुछ बहुत गदगद हो गए।
डॉक्टर सॉय कोल्हान विश्वविद्यालय चाईबासा में रहते हुए बहुत से हो भाषा में रचनात्मक संग्रह लिखे हैं, सुझाव दिए जिससे गरीबी से छुटकारा मिल सके। उनका कहना है कि व्यक्ति अपने स्वभाव के अनुसार पेशे को अपनाएँ और अपने विश्वास के साथ लगातार कर्म करें, तभी गरीबी से छुटकारा मिल सकता है।
हम सॉय जी के अंडर में हमारा पीएचडी रजिस्ट्रेशन हो चुका था रांची यूनिवर्सिटी में हाँ 2010 में। और तब से हम सॉय जी को तो सब बढ़िया से जानते हैं। उससे पहले तो ऐसे स्कूल लाइफ में तो नहीं मिले, कॉलेज लाइफ में उनसे मिले। और उनके अंडर में रजिस्ट्रेशन होने के बाद दुर्भाग्य मेरे साथ ऐसा हुआ कि एक कोल्हान यूनिवर्सिटी और रांची यूनिवर्सिटी दोनों अलग अलग हो गए हैं। तो फिर यहाँ डीआरसी नहीं था बोल के फिर वहाँ गाइड को थोड़ा सा ट्रांसफ़र या को गाइड के रूप में फिर इनको रखें और मेरे पीएचडी वहीं से हुआ। और वहीं से इनकी जो किताबें, जो हो कुड़ी उपन्यास, बहुत पहले से रांची यूनिवर्सिटी से इसकी पढ़ाई हो रही थी और उस समय तक हमको इस उपन्यास के बारे में उतना जानकारी नहीं थी। और जब ये जेपीएससी और जेएसएससी यानी कि झारखंड का जितना भी सिविल सर्विस का जो भी एग्ज़ाम है, वो सारा चीज़ में ये शामिल किया गया है, उनकी किताबें भी हैं। और ये जब आज हम लोग, हाँ, हमारे बीच में उपन्यास के माध्यम से एक पद्मश्री का जो एक हो समाज के लिए बहुत ही बड़ा उपलब्ध तो हम हमारे बीच में या नेशनल लेवल में या इंटरनेशनल लेवल में, और ये हो कुड़ी उपन्यास मतलब तेईस अध्याय में हर अध्याय को हम बारीक मतलब करीब से मतलब पाई पाई से पढ़े और उसमें हर चीज़ को समाहित किया गया है। इसमें सॉय जी का आ, हम लोग का वारांगचिति जो लाखो बोदरा जी के साथ में भी इनका बहुत बड़ा योगदान है। और उन्नीस सौ चौवन आसपास में यहाँ पर तिरपन केंद्र में हो भाषा का भी हो कुड़ी उपन्यास में जिक्र किया गया, उसका सेंटर यहाँ भी आ, मतलब आ, दिया गया था और तिरपन केंद्र पे यहाँ पर हो भाषा वारांगचिति की पढ़ाई हो रही थी। और उसके बाद यहाँ पर जितना हमारे आ, ये गंगाराम कालुंडिया और जयपाल सिंह वगैरह वगैरह कुजू डैम के बारे में, यानी कि वो पाई पाई से उस किताब पे लिखे हैं जो बहुत सारे लोग उस किताब को मतलब नहीं समझ पाते हैं, मतलब उपन्यास किधर है, कहाँ है, कैसे है, क्योंकि हम लोग कॉलेज में पढ़ाते हैं तो उसका बारीकी से हम जानते हैं। तो और इस तरह से सॉय जी की किताबें बहुत सारी, जैसे बास अगेन, हरा सागेन, मतलब बास अगेन एक से सात बाग, बास अगेन एक से सात बाग, हरा सागेन, सिया सागेन और शिष्ट साहित्य वगैरह, इस तरह से इनकी बहुत सारे मतलब यूजी से लेकर पीजी स्तर पे हर स्तर में इनकी किताबें की पढ़ाई, और इस तरह से हमारे हो समाज के लिए इनकी बहुत बड़ा योगदान है। और इससे बड़ा कि आज हो समाज में भी इस तरह के जो साहित्यकार, साहित्य प्रेमी, मतलब देखा जाए तो ये हर तरह के हैं।
डॉक्टर सॉय के द्वारा लिखी गई किताबों को झारखंड के विश्वविद्यालयों में हो भाषा के विकास के लिए एमए के पाठ्यक्रम में स्थान मिला है। इन्होंने हो जनजाति की संस्कृति और जीवन शैली पर छह पुस्तकें लिखी हैं। इनमें से एक हो कुड़ी नामक उपन्यास 2010 में प्रकाशित हुआ है। यह उपन्यास हो भाषा की पहली पुस्तक थी। इस पुस्तक को झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन ने अपने पाठ्यक्रम में शामिल किया है।
डॉक्टर जानुम सिंह सॉय साहब जो हैं आज जिस रूप में दुनिया में अपना पहचान बनाए हैं वो है हो भाषा और साहित्य। हो भाषा साहित्य में उनका 2009 में प्रकाशित हो कुड़ी उपन्यास जो सबसे चर्चित है और हमारा जेपीएससी का जो सिलेबस है उसमें सम्मिलित किया गया है। जेपीएससी के जो कैंडिडेट होते हैं वो हो भाषा को लेते हैं तो ये उपन्यास उनको पढ़ना पड़ता है। मैं थोड़ा सा ये हो कुड़ी उपन्यास जो है इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी देना चाहूँगा। हो कुड़ी उपन्यास मुख्यतः एक नारी के बारे में, नारी के जीवन वृत्त पर आधारित ये उपन्यास है। एक नारी जो है इस जीवन में क्या-क्या कर सकती है, ये पूरा विस्तृत जानकारी इस उपन्यास में लिखा गया है। ये हो कुड़ी जो है अपना पढ़ाई लिखाई इसी गांव से, कोकचो गांव से, प्राइमरी स्कूल से अपना पढ़ाई लिखाई शुरू करते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट स्कूल चाईबासा जाते हैं। वहाँ से मैट्रिक और इंटर की पढ़ाई पूरी करने के बाद वो भी एक शिक्षिका बन जाती हैं।
शिक्षिका बनने के बाद उनको जो है सुदूर ग्रामीण क्षेत्र, जंगल एरिया, टोंटो प्रखंड में उसको पदस्थापित किया जाता है। वहाँ से किसी तरह उसको होम ब्लॉक में फिर डिप्यूट किया जाता है और अपने ही गांव के प्राइमरी स्कूल में उसको पोस्टिंग दिया जाता है। और वो हो कुड़ी जो हैं, जिसे हम कहते हैं लर्न, अर्न एंड रिटर्न, इस नियम को जो है उन्होंने बहुत अच्छी तरह से बाखूबी उन्होंने फॉलो किया है और समाज को जो भी उन्होंने सीखा उस चीज़ को समाज में वो रिटर्न की। इतना ही नहीं, सबसे बड़ा काम जो है उन्होंने ये किया कि अपने घर परिवार को जो है सुधारने में सबसे अहम भूमिका निभाई। अपना सबसे स्वर्ग की ज़िंदगी जिसको हम कहते हैं शादी, वो ना करके कुंवारी ज़िंदगी अपना बिताई और अपने भाइयों को पढ़ाई लिखाई और काबिल बनाई। आज हम जिसको देख रहे हैं डॉक्टर जानुम सिंह सॉय साहब को, उन्हीं के बदौलत ये आज इस स्तर तक पहुँचे हैं। उसके बाद अपना घर द्वार तो सुधार ही ली, अपना आर्थिक व्यवस्था जो है बहुत अच्छे ढंग से की। उसके बाद समाज को भी सुधारने में वो हमेशा से तत्पर रही और जीवन भर समाज को शिक्षित करने में लगी रही। ऐसे ही बिना शादीशुदा के ही वो गुजर गई। उसी उसी के जीवन वृत्त पर आधारित ये उपन्यास था।
हो कुड़ी उपन्यास के द्वारा डॉक्टर सोय ने समाज में नारी जीवन के महत्व को समझाया है। इसकी प्रेरणा उन्हें अपनी बहन को देखकर मिला। उन्होंने देखा कि किस तरह से पूरे परिवार को एक माँ की तरह उनकी बहन ने संभाला था। अपनी बहन से प्रेरित होकर उपन्यास के किरदार को रचा। इस उपन्यास के माध्यम से वह गरीबी व पिछड़े आदिवासी को उनकी मजबूत मानसिकता, उच्च सोच व अपने कर्म के बल पर विकसित जीवन जीने का सुझाव देते हैं।
हो कुड़ी उपन्यास वो बहुत प्रसिद्ध उपन्यास है। ये एक सामाजिक उपन्यास है। वो अंचल विशेष का या समाज विशेष का एक उपन्यास है। उससे हमें बहुत प्रभावित किया है। वो वो पुस्तक को मैंने कोल्हान विश्वविद्यालय पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम में भी स्थान दिया है और छात्रों को काफ़ी लाभ मिल रहा है। और वो हो कुड़ी उपन्यास यहाँ की जो क्षेत्र विशेष का, ये समाज विशेष से संबंधित है।
हो कुड़ी हो कुड़ी एक मानव का एक कुड़ी है, कुड़ी माने स्त्री है। एक कुड़ी समाज, ये नारी की जो स्वरूप के बारे में उसमें वर्णन किया गया है। हो नारी के जो विभिन्न रूप है, जैसे छोटा में माई, बुई, कुई और इस तरह का, जैसे बुढ़िया, इस तरह का एक नारी का जो स्वरूप है, उसी के स्वरूप के बारे बारे में भी जो नारी की जो भूमिकाएँ हैं सरस्वती के रूप में भी है, पार्वती के रूप में भी, अगर कुछ उसका मन में कोई नाराज़गी है, समाज में अपमान मिल जाता है तो विकराल रूप को भी दिखाया उसमें। और समाज में भी इसी तरह का है। नारी का रूप जो बहुत ही भूमिका है, समाज जितना भी है, एक नारी की महत्वपूर्ण भूमिका है। हो समाज में नारी का अधिक गुस्सा के रूप में हम लोग जानते हैं, वो प्राचीन परंपरा है। उसी से संबंधित यह पुस्तक है। और साथ साथ में उसमें चंद्रलोक का भी उसमें किया है, ये उसमें इंगित किया है। चंद्रलोक नारी में जो गर्व है वो चंद्रलोक से तुलना किया है, और उसको जिसको इंद्र सवर्ण मणि भी मणि भी कहा जाता है। इंद्र जहाँ जहाँ मनुष्य ने जहाँ पर अवतार लेता है, चंद्रलोक नार, नारी का जो गर्भ है वो चंद्रलोक है, उससे कोल की संज्ञा दी गई है। और कोल जितना भी आदिवासी लोग हो, समाज के लोग, वो कोल संस्कृति की पूजा करते हैं। जैसे माघे पर्व एक कोल संस्कृति संबंधित, ये मानव समाज से संबंधित है, मानव का सृजन दूरी से संबंधित है, उसी का भी हो समाज के लोग पूजा करते हैं। जो उससे जो मनु स्मृति या मनु मनु दस्तूर जो बोलते हैं, जो मानव का जो जो जन्म से संबंधित है, मानव का जो समाज में जो उसका जो भूमिका होता है, एक माँ जो अपने बच्चे को जन्म लेता है और उसके बाद समाज में उसको प्रवेश मिलता है, जगह मिलता है। जैसे हो समाज में जो अपनी भाषा संस्कृति जो है, उससे एक एक उपन्यास से गहरा संबंध रिश्ता है। और इस तरह एक हो, हो समाज के लिए या संपूर्ण मानव समाज के लोग, और इस संसार में जब एक पुत्र के रूप में जन्म होकर संसार में या कोई सभी समाज अपने अपने समाज में प्रवेश कर जाता है, समाज में प्रवेश होने के बाद अपने अपने भाषा संस्कृति में चला जाता है। और इस तरह का एक हो भाषा मैं पर ज़्यादा मैं विशेष फोकस करना चाहता हूँ। हो समाज में जैसे जब जब जवान, एक लड़का जब जवान हो जाता है, शादी विवाह कराया जाता है, उसके बाद एक पारिवारिक जीवन बसाया जाता है। जो अपने परिवार जो में बसता है तो एक कुड़ी और कोड़ा से जो संबंधित है, और उसके बाद संतान जो होता है, वो जो संतान होने के बाद
जो बच्चा जब बड़ा समाज में पल बड़ा होता है, समाज में जो शिक्षा का जो क्षेत्र में प्रवेश करता है, स्कूली शिक्षा है, और उसके बाद साथ साथ में घर के जो सामाजिक संबंध, जो कुटुंब संबंध सभी मिल करके स्कूल चला जाता है, उस वो भी हो कुड़ी उपन्यास में दिखाया गया है।
इनके प्रागड़ आत्मविश्वास की अभिव्यक्ति इनके द्वारा रचित हिया सागेन, हरा सागेन इत्यादि ने इनको लोकप्रियता के चरम पर बैठाकर जानुम सिंह सोए से सोए साहेब बना दिया।
डॉक्टर सॉय का पहला काव्य संग्रह बाहा सगेन वर्ष 2009 में प्रकाशित हुआ और इसी का दूसरा हिस्सा इस वर्ष 2023 में प्रकाशित किया गया, जिसमें आदिवासी जीवन की परंपरा, संस्कृति, त्योहारों और लोकगीतों को शामिल किया गया है।
शुरू, शुरू में कुछ कुछ मैं हिंदी में लिखता रहा हूँ। जब थीसिस पर मेरा ध्यान केंद्रित हो गया तो उसी समय से ही गीत के प्रति मैं आकृष्ट हो गया। गीत गाना या नाचना, नाच गान, ये बहुत ही आसान है। अगर जिसको शर्म नहीं आती है, जिनको खुशी होती है कि हम भी नाचेंगे, हम भी गीत गाएंगे, वो व्यक्ति आसानी से गीत गा सकता है, आसानी से नाच सकता है। इसीलिए कहा जाता है कि सेनगे सुसुन कजगे दुरंग, चाल ही नृत्य है और बोली ही दुरंग है। बात को अगर लयात्मक रूप में कीजिएगा, कहिएगा तो गीत का रूप ले लेता है, और चाल को अगर लचात्मक रूप में आप जगह दीजिएगा, कमर लचकते हुए चलिएगा, तो यही आपके लिए नृत्य कहलाएगा।
कबेन पहाड़ा देगा दो कबेन ओल देगा दो है गोड़े लगे तमीसा गोरे ओ सवेरे देगा बे। है गोड़े लगे तमीसा गोरे ओ सवेरे देगा बे। कबेन ओल देगा दो कबेन पहाड़ा देगा दो है गोड़े लगे समीसा रे ओ सबेरे देंगाय बेन।
चाहे घाटशिला कॉलेज में प्रोफेसर रहे या विभागाध्यक्ष हिंदी विभाग में रहकर हिंदी की सेवा की, साथ ही साथ जनजातीय भाषा हो के विकास के लिए कार्य करते रहे। इस भाषा को एक पहचान दिलाने में इनके योगदान को सब मानते हैं, इसलिए प्यार और सम्मान से लोग इन्हें सोय सयोग की उपाधि दी है।
सबसे पहले डॉक्टर साहब से हमारी मुलाकात घाटशिला में हुई थी। उस समय हम लोग उन्हीं के किताब के सिलसिले में उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने सप्रेम हमारा स्वागत भी किया। उसके बाद किताब के बारे में ढेर सारी बातें हुई। उनके विचारों से हम लोग बहुत सहमत हैं।
मैं थोड़ा सा उनके बारे में बोलना चाहती हूँ। मैं विगत पंद्रह बीस वर्षों से मैं उनसे जुड़ी हुई हूँ और अभी मैं उनके मतलब वो तो काफ़ी हमारे सीनियर रहे, वो थे तो हिंदी के प्रोफेसर, लेकिन उनकी पकड़ हो में भी बहुत अच्छी रही है और हम लोग अपना गुरु के रूप में या उनके मार्गदर्शन पर हम लोग भी चल रहे हैं और हम लोग हो भाषा में ही काम कर रहे हैं। और उनकी एक पीएचडी की किताबें आई थी जो उनका विषय रहा लोकगीत पर एक सांस्कृतिक अध्ययन, जो काफ़ी अच्छी है। हम लोग ने उनसे प्रेरणा लिया, काफ़ी लोगों को हम लोग को पढ़ने को मिला। उसी से प्रेरित होकर मैंने भी एक पीएचडी बागीत एक सांस्कृतिक अध्ययन पर किया। और ये चूँकि हो भाषा का पठन पाठन या लेखन कार्य 1840 से हो रहा है, उसके बाद हमारे मतलब हो साहित्यकार आए, लेकिन हमारे बीच जो आज पद्मश्री डॉक्टर जानुम सिंह सॉय आज हमारी भाषाओं का लेखन को राष्ट्रीय पटल तक पहुंचाने का काम किए। पहले भी ये अवसर इनको मिला और हमारे समाज के लिए बहुत ही गर्व की बात है।
हमारे गुरुजी जानुम सिंह सॉय जी हमारे समाज हो समाज को इन्होंने गर्वित कर दिया। और यह जो है हमारे लोगों के बीच में यह मैसेज जाती है कि हमारे भी साहित्यकार हैं, हमारे भी इतिहासकार हैं और इन्होंने जो भी किताबें लिखी वो आगे की पीढ़ी के लिए, हमारे साहित्यकारों के लिए यह दिशा दिखाने वाली चीज़ है। और हमारे समाज के लिए बहुत ही गौरव की बात है कि डॉक्टर जानुम सिंह सॉय ने पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त किया। यह हमारा इतिहास में पहला व्यक्ति है जिन्होंने यह पद मिली उन्हें और पद्मश्री पुरस्कार मिली। इससे इससे जो है हमारे लोगों को, हो समाज ही नहीं और हमारे आदिवासी समाज जितने भी है, चाहे संथाल हो, चाहे मुंडा हो, चाहे उरांव समाज के लिए एक दिशा दिखाने वाली बात है। और इनकी पुस्तक जो है अंधेरा में दिया दिखाने वाली बात है। और इससे हम लोग जो है बहुत कुछ सीखेंगे, समझेंगे और इसी से प्रेरित होकर और भी साहित्यकार लोग लिखेंगे और हम भी इसी से प्रभावित हैं।
सेवानिवृत्त होने के बाद उनका कहना है कि अब तो शुरुआत हुई है।
यहाँ से उनका दायित्व और बढ़ जाता है। बहुत से काव्य लिखा जा चुका है और प्रकाशन की तैयारी चल रही है। बहुत सा लिख रहे हैं। हो के छात्रों के लिए किताब उपलब्ध कराना अपना दायित्व मानते हैं।
सॉय साहब यानी पद्मश्री डॉक्टर जानुम सिंह सॉय के साथ जो अनुभव रहा है वो मैं साझा कर रहा हूँ। जब वो घाटशिला कॉलेज के प्रिंसिपल थे, उन समय से ही उनके साथ काफ़ी आना जाना, उनके साहित्य के विषय में चर्चा, उनके लेखन के विषय में चर्चा और ख़ास करके उनका जो बुक है, जो हरा सागेन पहला बाग और बाहा सागेन पहला बाग द्वितीय भाग, इसको कंपोजिंग के समय से उस किताब में जो कविताएं हैं, जो उनके गीत हैं, उनके लेख हैं, उन सारे चीज़ों को कंपोज करते समय, उनको अनुभव करते समय, उनका समाज के प्रति, शिक्षा के प्रति और अपने लेखन के प्रति उनका जो गंभीरता था या उनका जो एक जिज्ञासा, वो हमें काफ़ी करीब से देखने को मिला। उनके गीतों में, उनके लेख में या उनके कविताओं में प्रकृति के प्रति जो लगाव था वो देखने को मिला। समाज के प्रति कुछ करने की इच्छा, छुट्टियों में भी कहीं ना कहीं किसी न किसी लेख के माध्यम से अपने को व्यस्त रखते थे और एक मैसेज देने की कोशिश करते थे। पर्व त्यौहार में जो भी वो अनुभव कहीं से भी लाते थे, उनको चीज़ों को लेखन के माध्यम से, एक कविता के माध्यम से, गीत के माध्यम से लिख के लोगों तक एक अपने स्वर में गा कर भी लोगों को जागृत करने का काम करते थे। और जब वहाँ से वो घाटशिला कॉलेज से जब यूनिवर्सिटी में हिंदी विभाग के एचओडी जब बने तो हम लोगों को काफ़ी गर्व महसूस हुआ कि हमारे अपने लोग जो हैं एक ग्रामीण क्षेत्र में, एक ट्राइबल क्षेत्र में हिंदी विभाग के विभागाध्यक्ष होने के नाते वहाँ पर भी जब उन्होंने योगदान दिया तो हम लोगों ने उनको जाके काफ़ी अभिनंदन किए थे। और देखते ही देखते समय बीतता गया, रिटायरमेंट हो गए, उसके बावजूद भी उन्होंने अपना लेखन नहीं छोड़ा और कविताओं के माध्यम से, गीतों के माध्यम से कंटिन्यू करते रहे। उसके बावजूद भी उनका अलग-अलग पार्ट में बाहा सागेन, हरा सागेन अभी कंटिन्यू क्रमशः चल ही रहा है।
26 जनवरी 2023 के पूर्व संध्या पर डॉक्टर जानुम सिंह सॉय का नाम पद्मश्री सम्मान के लिए घोषित किया गया था। 5 अप्रैल 2023 को उनके भाषा साहित्य में उत्कृष्ट सेवा कार्य के लिए भारत सरकार द्वारा महामहिम राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया। सरकार ने उनकी मातृभाषा हो को संरक्षित करने और बढ़ावा देने की दिशा में उनके काम की सराहना की है।
बहुत गौरव की बात है कि मैं पद्मश्री डॉक्टर जानुम सिंह सोय जी के गांव में आए हैं। जिस तरह से 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य सम्मान दिया गया था, उस समय पूरे भारतवासी गर्वान्वित महसूस किए। उसी तरह से हमारे डॉक्टर सोय जी को पद्मश्री मिलने पर हम पूरे हो समाज गर्वान्वित है।
अपने को इतना गर्वा गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ कि हमारे हो समाज में ये पहली पद्मश्री अवार्ड जो मिला है डॉक्टर जानुम सिंह सॉय को, उसके लिए मैं बहुत बहुत सारे भारतवर्ष को, सभी हो समाज के लोगों को मैं धन्यवाद देती हूँ।
डॉक्टर जानुम सिंह सॉय साहब को मैं बधाई और शुभकामना देती हूँ। उनकी जितनी भी कृतियाँ हैं हमारे हो समाज के लिए, हमारे लिए, बच्चों के लिए बहुत ही प्रेरणादायक और लाभदायक है और हम लोग गर्व महसूस करते हैं। फिर से उनके लिए बहुत शुभकामनाएं और बधाइयाँ।
डॉक्टर जानुम सिंह सॉय को पद्मश्री पुरस्कार सम्मानित होने पर खुशी के साथ उनको बधाई, कंग्रेचुलेसन देने आए हैं। हमें बहुत खुशी हुई कि हमारे हो समाज के लिए प्रथम पुरस्कार डॉक्टर जानुम सिंह सॉय को मिली है। इससे हम साहित्यकारों को और आगे उनके, उनसे प्रेरित होकर के अच्छा करने का हम लोगों ने प्रयास किया है।
और मुझे लगता है कि आज आदिवासी हो समाज को भाषा विकास से एक मंजिल तक पहुंचाने के लिए, सफलता बनाने के लिए एक सफलता का रास्ता हमारे डॉक्टर जानुम सिंह सॉय जी ने निर्माण किया, ऐसा लगता है। और आज पूरे देश में हो भाषा पर एक किताब लिखकर हमारे सोय सर को जो सम्मान मिला, इससे हमारे समाज को बहुत गर्व महसूस हो रही है।
जनजातीय आज भी विकास और अपनी पहचान की लड़ाई कर रहे हैं। डॉक्टर सॉय कहते हैं कि हमारे विकास के लिए शिक्षा आवश्यक है और लोगों को शिक्षित होने के लिए प्रेरणा दे रहे हैं।
पद्मश्री का जो अलंकार आज हमारे साहित्य को उनके माध्यम से मिला है, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हम जैसे यूथ के लिए। मैं कासरा कुदादा रिश्ते में जानुम सिंह मेरे मामा होते हैं और उनकी जो पहली कृति है हो कुड़ी, उनके साथ से जुड़ा हूँ। उसके बाद से जितनी भी उनकी पुस्तकें हैं उनको प्रकाशन का व्यवस्था और प्रकाशन में लाने का जो क्रम है उसको आ, हमने साथ दिया है जानुम सिंह सोय को। और आज पूरे भारत देश में हो भाषा जो है जाना और पहचाना जा रहा है और इस विकास के अग्रसर रास्ते पर जो है हम लोगों का योगदान और हम लोगों का जो प्रयास है वो आज आप सबके सामने है।
डॉक्टर जानुम सिंह सॉय से लोग प्रेरणा लेकर हो भाषा के विकास में अपना योगदान दे रहे हैं, जो देखते ही बनता है। इसी तरह भविष्य में भी अपना योगदान देते रहें, जिससे हो भाषा को जन जन तक पहुंचाया जा सके।
हम लोग सोय साहब के साथ हम लोग का हो भाषा का प्रचार प्रसार में अभियान में उन सब के साथ जुड़े हैं। इसीलिए हम लोग अपना, हम लोग का अपना हो भाषा का अपना भाषा लिपि है, इसको प्रचार प्रसार करने में हम लोग को कुछ बाधाएं उपस्थित होती थी। लेकिन जब डॉक्टर जानुम सिंह को पद्मश्री का ये, से सम्मानित किया गया, तब हम लोग को भाषा प्रचार प्रसार करने में बहुत सुविधा हो गया। लोगों को, लोगों को कहते थे, पहले हम लोग को पूछा जाता था ये हो भाषा पढ़ने से क्या लाभ है, क्या यह है। तो जब डॉक्टर जानुम सिंह सॉय को पद्मश्री का यह से सम्मानित किया गया, तब लोगों का बड़ा क्वेश्चन पूछना अभी नहीं पूछ रहा हम लोग को, मतलब इसको पढ़ने से भी बहुत चीज़ हासिल किया जा सकता है, अच्छा चीज़ है। अभी हम लोग भाषा प्रचार प्रचार करने में बहुत सुविधा हो गया जब से इनको पद्मश्री का ये से सम्मानित किया गया है। हम लोग अभी भी लगे हुए हैं इस काम से, इसीलिए हम जानुम सिंह सॉय को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि उसके इस कार्य के चलते हम लोग का काम करने का स्पीड स्पीड बढ़ गया है।
झारखंड की संस्कृति में चलना ही नृत्य और बोलना ही गीत है, ऐसा कहा जाता है। डॉक्टर सॉय अपने लिखे गीतों को बहुत बखूबी गाते भी हैं और समूह में नृत्य भी करते हैं।
तुरे मिसाब से बेरे इनुंगा गीतिले लोंगर तुरे मिसाब से बेरे जोआर जोआर गाबाई को जोआर जोआर गमिस को गीतिले लोंगर तुरे मिसाब से बेरे इनुगा। गीतिले लोंगर तुरे मिसाब से बेरे इनुगा। मैं अभी भी सहृदय पाठकों को यही शुभ संदेश देना चाहूँगा कि अब मैं जीवित रूप में, एक पद्मश्री के रूप में, उदाहरण के रूप में, प्रेरणा के रूप में सहृदय पाठकों के समक्ष, आप लोगों के समक्ष उपस्थित हूँ और आप लोगों को प्रेरित करता रहूँगा।
डॉक्टर जानुम सिंह सॉय ने झारखंड को राष्ट्रीय पटल पर पुनः एक बार गौरव की अनुभूति करवाई। मिलते हैं अगले अंक में एक और प्रेरणादायक शख्स के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।